करता हूं आप सब लोग का आपके अपने यूट्यूब चैनल एक्जाम्टू टीचिंग स्कूल पर और भाई स्टार्ट करते हैं आज की क्लास की ठीक है यूपि टैट चेक लिए इंप्र्टेच के लिए इंप्रेंज रहेगी और अगर सब्सक्राइब आप नमस्कार नेहां चेल्ब करते हैं क्लास की सुरवात फटा-फट şunu क्या करreich लाइक कर दो शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ ठीक है सडोज यादो भईया है लो ठीक ओके प्रितिमा जी भी आ चुकी है संध्याव जी भी पहुच चुकी है तो देखो बागी आपको पता ही है डिसकाउंट चल रहा है बैस ले सकते उसके बारे में आगे डीटेमल चर् अच्छता के बात करेंगे और हमेशा की तरह थियोरी में पढ़ाता हूं आपको और उसके साथ कुछ प्रैक्टिस के लिए mcq भी लेकर के आता हूं अभी प्रैक्टिस के लिए mcq कर रहा है जैसे हम आगे चलेंगे ना मैं पूरे तरीके से फिर mcq के और सिफ्ट हो सामाजिक गुराईयां इनके बारे में कोशन मिलते हैं यह भी हम कर चुके हैं आज हम क्या करेंगे आज हम इसका दूसरा वाला चैप्टर करेंगे जो आपको भोजन स्वास्ता और स्वच्छता की बात करता है ठीक है फिए दूसरा चैप्टर हम पढ़ेंगे यार फिजिकल एजुकेशन का क्यों पढ़ाएंगे वह फिजिकल एजुकेशन वहला नहीं पढ़ाता हूं भाई ठीक चलो ओके लटा कुबारी जी भी आ चुकी है चलो तो करते हैं सुरुवाद और सबसे पहले तो भाईया समय है भोजन करने का मुझे भूख लग रही है सुरुवाद क्लास व्लास के बात क्या कर लो भोजन ही कर लो मस्त भोजन आपके सामने यह लेकर क्या हूं अगर पूछू भोजन क्या है ठीक है कर लिया भोजन है ना स्वादिस्र देखके ही लग रहा है यार क्या बोले भाई रोटी है पापड है पूरी है और दुनिया म है सब कुछ है क्या है भोजन क्या है यह तो पता होना चाहिए न हमें तो कि सिंपल और शौट तरीके से मैं बताओं तो किया है खाए जाने वाले पदार्थ छिस पदार्थ को आप क्या कर सकते हो खा सकते हो ठीक है, जिससे आप खा सकते हैं, वो भोजन है, जैसे ये प्लास्टिक है, कितना चबातरों नहीं खा सकते हैं, साइड में क्या पड़ा हुआ है, साइड में मतलब फॉम लगा हुआ है, लकड़ी है, मिट्टी है, कोईला है, ठीक है, सीमेंट है, नहीं खा सकते हैं, भोजन हो जो खा सकते हैं लेकिन क्या मतलब खाएं तो कहने का मतलब है कि खाए जाने वाले बदार्थ जो भी होता है यह भोजन रहொले थे ध्यार दख लेता हं अब ऐसा तो है कि हम खा लेते हैं लेकिन क्या मतलब खा लेते हैं तो कहने का मतलब है खाये जाने वाले योग्य पदार्थ भोजन होते हैं और भोजन वह पदार्थ होते हैं जो हमें क्या देते हैं उर्जा और उश्मा प्रदान करते हैं ठीक है इनको जब हम खाते है ना तो शरीर को एनर्जी मिलती है बड़ी भूग लग रहे थी है अब भूला नहीं जा रहा है तब है आपके सामने या मट्र पनीर छोले बटूरे या जो भी आपको गोलगपे टिक्टी अगर पसंद है तो आपने कहें पटापट खाले बूला और साथ ही साथ उनको जब हम खाते हैं तो हमें उर्जा मिलती है हमारे शरीर को उर्जा मिलती है जैसे गाड़ी में पेट्रोल डलता है वैसी ही हमारे पेट में खाना डलता है ठीक आया मज़ा भोजन करके यहां ते ठीक है फिर आगे चलता हूं मैं यहां ते ठीक है आगे चलते हैं भई देखो यह है जब हम खेलते कुटते हैं ठीक आपको न यह सारी चीजें मैं कहां से पला रहा हूं जो UP board की सरी刷 कि किताब है न उसमें से होज़ खोज करके ले करके आ रहा हूं मैं ठीक है तीसरी चोथी पांचवे जटी सारी किताबों मैंसे कल रात को बैट करके मैं ने देखा मैंने क्या चलो कुछ करते हैं नया असा बनाते हैं आपके लिए तो मैंने का चलो इनको करवाता है आज हम यूपी बोर्ड वाली SCRTE किताब है जब भी हम खेलते कुछते हैं लिखते पड़ते वो काम करते करते हैं हमें भूख लगने लगते दोस्त है उनका मुझ चली रहा होगा ठीक है कुछ ना कुछ चिप्स कुरकुरे पॉपकॉर्ण मठी चाई कचोड़ी कुछ ना कुछ क्या हो रहा है चल रहा है ठीक है उमी मारिया जी गुड़ाफनून ओके मोहिनी जी गुड़ाफनून हाँ लता जी टॉपिक वाइस टॉपिक करवाने की ही मेरी पूरी की पूरी इच्छा है मन्शा है इसलिए मैंने आपको सुरू में स्लेबस में दिखा देगी परिवार कर लिया हमने सामाजी गुराई एड आवास के बारे में आपको मैं बताऊंगा ठीक चलो तो नमस्कार नमस्कार भी सभी को नमस्कार देखो आगे क्या खाते पीते तो क्या बोल रहा है जो खाते पीते उसे भोज्य पदार्थ कहते हैं ठीक है उसे भोज्य पदार्थ कहते हैं भोजन कहते हैं यही तो मैंने इ किताब में लिखा गया है कि खाए पीए जाने वाले पदार्त भूजन होते हैं ठीक है यह सॉलेड भी हो सकते हैं यह क्या हो सकते हैं ठोस भी हो सकते हैं और द्रव भी हो सकते हैं गैस नहीं हो सकते हैं ठीक है जहां नकले ना यह गैस नहीं होंगे ऐसा नहीं कि छोले बटोर की खुश्बू आई और पेट भर गया नहीं गैस से नहीं काम चलेगा भाईया पेट में जाना पड़ेगा ठीक है आ गही ना बाद समझ में तो भोज्य पदार सॉलेड हो सकते हैं रोटी दाल चावल साधे साथ धरव में भी हो सकते हैं जूस पी सकते हो दाल सूप ठीक है ल बोला बोला दो किलो गैस दो किलो खुश्बू सुंग ले पेट भर जाएगा तेरा ऐसा नहीं जाद आगे चलते हैं अब एक और बोला इसने कि भोज्य पदार उसे कहते हैं जितना सेवर कर सकते हैं मैंने बुला ना खा सकते हैं यहां पर सेमें आपको मताब जैसे बहुत भूजन थोड़ी हुआ ठीट थोड़ी हुई वह ठीट मतलब कि भाई एक काम करना किसी को मुझे ठीट देने का मन करें यहां से कोशन आता है आप बड़े खुश होते हो तो क्या करो मुझे ना पेटियम वाउचर दे देना ठीक है मेल आइडी बता दूंगा या फिर क्या कर करना होता है तो भोजन कहा जाएगा ठीक है तो भोजन कहा जाएगा और भोजन से हमें क्या मिलता है यह है इंपोर्टेंट भोजन का सेवन करते हो भोजन करते हो पानी पीते हो जूस पीते हो क्या मिलता है इस से क्या मिलता है इस से हमें ताकत मिलती है ताकत मतली मतलब बढ़ सकते हैं उर्जा हमें देगा ये ठीक है साथ हमारे शरीर में व्रध्धी करता है ये बच्चे हम जब थे तो इतने से ते फिर दिरे-दिरे पड़े होते चले गए तो कैसे बड़े हुए खाया ना हमने खूब खाया बच्पन से खाते चले आ रहे हैं आगे भी सोच र ना है शरीर में व्रध्धी हो रही है ठीक है साथ ही साथ भोजन ऐसा हो जो भीमारियों से बचाता है कोविड के समय पर खूब चल गया था काढ़ा पीलू बईया सुभे गरम करके घर में काढ़ा बन रहा । पीलो नाग बंद करके काढ़ा साम को काढ़ा ठीक और खाने तो, बस इतना हो गया था कि सबची ओंको सर्फ में ध्townा रह गया था है सबकुछ दो लिया सुखाली यह नहीं और बाद खाना था तो घाना वह जो हमें ताकत देता है क् Packla वह चा जो हमरे शरीर में व्रद्धी करता है, खाना वह अच्छा जो हमें बिमारी उसे बचाता है, यह तीन इंपोर्टेंट काम होते हैं, जो हम खाना खाते हैं, अगर वो इन में से कोई भी एक काम नहीं करता है, मानलो आपने पिज़ा खा लिया, पिज़ा खाके आपको तागत तो मिल गई, बात समझ में आ गए यहां तक सब लोगों को चलो आगे देखते हैं हम भोज्य पदार्थ हमारे शरील को तीन रूपों में पोशन परदान करता है तो इस से हमें क्या पता चलता है कि जो भी भोज्य पदार्थ है जो भी हम खाते हैं वो हमारे शरील को तीन प्रकार से पोशन देता है ठीक है अब वो कौन-कौन से ध्यान रखना ये मुझे भी ऐसा भोजन खाना पड़ेगा जो मुझे खासे से बचा रहे है किसी के पास कोई दादया और नानी वाला नो उसका तुम बता दो भी मुझे मैं परशान हो चुका हूं इससे बस ठीक है तो इस अब जो पहल पहले बताये थे ताकत देता है हमारे शरीर की व्रद्धी करता में बीमारे से बचाता है इसके आधार पर हमारे शरीर को तीन रूप में पौशन परदान करता है बोज्यपदार्थ कौन-कौन से वो तीन रूप है ठीक है तो हम क्या करते है इन जो पहले गुर बताये थे उनके आधार पर बोज़ेपदार्थ को तीन भागों में पाट देते हैं एक वो जिससे हमारे शरीर को ताकत मिलती है उर्जा मिलती है तो इसलिए क्या है उर्जा देने वाले बोज़ेपदार्थ क्या मिले एनरजी बूस्तिंग फूर्ड जो उर्जा दे रहे हैं ठीक है जो जो हमारे शरीर को ताकत दे रहे हैं एक कैटिगरी वो हमें मिल गई दूसरी कैटिगरी क्या मिली हमारे शरीर की व्रद्धी करने वाले खाना तो वो सबी खाना जिससे खाने के बाद हमारे शरीर की व्रद्धी होती है विकास होता है अद्रक का रस घुड के साथ हाँ सुना था मैंने करूंगा चलो आज ही अपनाऊंगा अद्रग का रस और गुड़ लेकिन यार वह बहुत ही मत्तब अद्रग भी रठा हुआ है अच्छा गुड़ के साथ श्याद नहीं ठीक है चलो आज गुड़ के संग ट्राइ करेंगे मिला करके बहुत खतरनाक पुत अद्रग में कच्छा तो चबा लेता है लेकिन रस पीदा मुश्किल हो जाता है चलो कोई नहीं आगे करते हैं तो शरीर की विद्धी कर रहा है ठीक है तीसरा वो सभी प्रकार का खाना जो हमें रोग उसे बचाता है जैसे मसाली के सा आपने बताया कि सर गुड़ खालिया करो ठीक है पानी मत पीजेगा गुरुजी ओके आधे घंटे तक ना या कल क्लास में आकर कई पूछो कि आप पानी पीलू मैं ऐसा तो नहीं है कही है अधरा गरम करके नमक के संग खा चुका हो मैं उसका ज्यादा फाइदा हुआ नहीं है चल हो गया अभी जो आप लोग ब बचाओ करने वाला आगी बात समझ में तो हम जो हमारे खानी में मसाले डालते हैं हमारे खानी के बहुत अच्छी बात है यार हमारे खानी में मसाला पड़ता है और चाहे वो लॉंग हो इलाईजी हो अधरक हो लहसुन हो यह खाना ऐसा होता है ना यह खाना ऐसा होता है जो हमें छोटी मुड़ी सर्दी जुकाम तो छोड़ो कैंसर तक से बचाता है इसलिए हल्दी जो हमारी है न यूरोपियन कंपनी वाले यूरोप के उस पर पेटेंट करते हैं कि नहीं यह हमारा है हमने पेटेंट की लड़ाई लड़ी और फिर हल्दी हमारी हुई ठीक है यही त सबसे पहला जो हमें ऐलर्जी देता है उर्जा देता है जो हमें ताकत देता है तायकत क्या होता है तकत का मतलब क्यों होता एंड है त्क सीं तो प्लादीचुन अच्छा 1 मैं मिलाकर अच्छा तो शहत तो है व्या वही सीतो प्लादी चुण लाना पड़ेगा ओके अरे वाह चलो आज अंतरा गुड़ और यह स्वीतो प्लादी बास जादा मत बताओ तो मैं भूल जाओंगा वही वाली बात दो सब जादा मत पड़ाओ हम बोल जाएंगे वही मेरे सक्वी होगा तो में इतने सारी चीज़ें बता दोगे फिर वह बोल जाओंगा डिलेट फरस्ट समेस्टर वाले यूपिटेट हां बिल्कुल दे सकते हैं को यूपिटेट की कोई डेट भी आई नहीं है अब मान के चलो कि जब तक आपका डिलेट आप खेल रहे हो या कोई भी काम कर रहे हो अब इसमें क्या जा मिल जाता देखो यहां पर लिख रह कला जैसे यहूँ यूपी टेट वाली किताब है ना उस किताब की इमेज है फिर से बता रहा हूँ मैंने अपने मन से कुछ नहीं लिखा यह सब उस किताब से मैं ढून-ढून करके लेकर के आ रहा हूँ ठीक है तो पहला तो यह हो गया है सुपर टेट के लिए वैलिड होगा क्या बिलकुल होना जो होगा बिलकुल होगा भई ठीक है चल अगला हमारे की व्रद्धी करने वाले भोज़े पता जो हमारे शेर को व्रद्धी करने में मदद करते हैं जैसे डाल हुए दूद है क्या दिया है इसने इसने दिया है दाल दी है ठीक है मूंगफली दी है यहां पर मचली और के दिया है मांस दूद बंदा चने और यह एक और समझ में नहीं आ रहा है क्या दिया है अगर आपको उसमें देखता हूं मैं जड़ा चलो खेर जो भी है अब इन शॉट अगर यहां से इन सब को आप देखो तो शरीर को रद्धी करने वाई जो पोशक तत्तों मिलते हैं न वो कैसा खाना होता है वो प्रोटीन युक्त होगा जो कैसा होगा प्रोटीन युक्त खाना क्या होता है न जो बॉडी बिल्डर होते है देखा होगा ना बॉडी बिल्दर जाए को जाएंगे और लाओ जी चने सुवें चने खाएंगे सुयाबीन खाएंगे दूद्वूद पियेंगे सामको जाएंगे तो क्या हो तिरको व्रद्धी के लिए जो जरूरी होता है सर जी पहले यूपेटेट क्लियर करना है बाद में सुपरड़ हारे दोनू हो जाएंगे ठीक है चलो यहां तो को कि अब इससे पहले वाले अगर आइटम को हम देखें और उससे क्या समझ में आता है कि जो हमें उर्जा और ताकत देते हैं वो कैसा होते हैं वो घही तेल रोटी दूज जो घही तेल क्या है वसायुक्त भोजन ठीक है ऐसा भोजन जिसमें फैट हो वसा हो वो क्या होगा उससे उससे हमें उर्जा मिलेगी ठीक है ऐसा भोजन जिसमें फैट होता है उससे हमें उर्जा मिलेगी और ऐसा भोजन जिसमें प्रोटीन होता है उससे हमारी शरीर का विकास हो जाएगा आग यही बात समझ में हाँ थियोरी तो करा रहा हूं अंजली और क्या करा रहा हूं आगे आपको क्या मिलेगा आगे आपको क्या मिलेगा आगे आपको मिलेंगे थियोरी तो मैं करवा ही रहा हूं लेकिन आगे क्या क्या दूंगा आपको क्यूं भी करवाँ अब आगे चलते हैं यहां तक का भोजन रद्धी करने वाला तीसरा टायफ का क्या था रोगों से बचाने वाला भोजन रोगों से बचाव करने वाला भोजन ऐसे बोजे पता आप जो हमारे शेर को रोगों से बचाते हैं रोगों से बचाने वाला भोजन क्याते हैं जैसे क्या दे दिया इसने देखो दूध दे दिया है ठीक है इसके अलावा दे दिया इसने पल और सबजिया दूद के अलावा क्या दे दिया और पल और सबजियों में क्या मिलता है gelir अब एक चीज तो समझ में आया दूद यहां भी इससे पहले भी इससे पहले की मतलब कि यह जो दूद होता है ना यह क्या माना जाता है यह हमारे श्रेंगinku उर्जा भी देता है, यह हमारे शरीर को व्रद्धी में भी साहयक होता है, और यह हमारे शरीर को रोगों से भी बचाता है, इसलिए कहा जाता है कि जो दूद होता है, वो एक कमपून आहार माना जाता है, दूद को क्या कहा जाता है, एक कमप्लीट मील कहा जाता है, ठीक है जूद को एक कम्प्लीट मील कहा जाता है आई बात समझ में सर बेड फस्ट यर में बैक लगी है तो एक्जाम दे सकते हैं टेट का प्लीज हाँ दे सकते हो भाईया बैक लगी है पास हो जाओगे हाँ बस वही वाली बात इसलिए तो देखो इन सब चीजों को पर चिंता मत करो कि मैं डियलर्ड या बीयर्ड पस्टियर में बैक आगी है या पेपर है दे सकते हो ने दे सकते हो अभी तो यह लग रहा है कि पेपर क्या होगा जो यह इसका मतलब जो यूपिटैट है वो शायद फरवरी मार्च के आसपास में आएगा ऐसा लग रहा है कोई कंफर्म नहीं है तो जब तक आएगा हो सकता है आपका बैक वाला डियलर्ड वाला सब कुछ पास हो जाए अप तैयारी करो आपके हाथ में सिर्फ बहतरीन अ त्यूब करको बस करमड़े वादिकारिस तूब माफ अलिसूग राचना यही तो है कि कर्म करो जो तुमारा कर्म है उसे करो बाकी छोड़ो पेपर आएगा अच्छी तैयारी है आराम से सलेक्शन हो जाएगा लेकिन पेपर की टैंशन में अभी तैयारी नहीं करी पेपर आगे आप बोलो कैसे त्यारी करें तो थोड़ी काम चलेगा ना ठीक मुनिका गौतम देखो हाँ बिल्कुल सरोजादा जी बिल्कुल ठीक है और मुनिका जी आप कभी मैंने आपको देखा है कि जरूर से क्लास लोंगा बाकी देखो बहुत सारे और इफन बेट्स होता है कंपनी के साथ में तो वो भी देखेंगे फिलाला वागे के बात करते हैं तो क्या होना संपोड आहार हो गया और यहां से हमें समझ वेया फन और सबजिया क्या होती है इनमें विटामिन भरपूर होता है तो यह विटामिन युक्त भोजन है ठीक है यह क्या हो गया विटामिन युक्त भोजन मिलता है हमें अले बास समझ में अरे जब तक मैंने यही तो बोलाओ जब तक आएगा नोटिफिक्रेशन होगा हो सकता है तब तक इनका क्लियर हो जाए कुल देव भी पॉजिटिव अच्छे सोचते हैं ठीक चलो अगला अब हो सकता है यह तैयारी भी ना करें और साथे साथ क्या करें फिर बात में इनका क्लियर भी हो जाए फिर चीज़ें हो तो इसलिए मैं कह रहा हूं चलो अगला सामानियत है पूरे दुन में जो कुछ भी हम खाते हैं उसे बोजन या आहार कहते हैं यह हमारे शरीड में व्रद्धी अच्छे स्वास्ट को बनाया रखने के लिए हमारे बोजन में वेश सभ की पोशक तत्व होने चाहिए और उचित मात्रा में होने चाहिए जिसके आवशिक्ता हमारे शरीर को होती है को भी पोशक तत्व ना तो अधिको ना कम हो यह चीज़ ध्यान लगो अब इससे एक चीज़ और मिलेगी अब तक तो हमने पड़ा कि जो हमारा भोजन है जो पो पूरे दिन बर मैं खा रहा है न वह एक ऐसा हो कि मेरे शरीर को जिस चीज की जरूरत है पानी की जरूरत है तो पानी मिले ठीक है प्रोटीन की जरूरत है तो प्रोटीन भी मिले विटामिन की जरूरत है तो विटामिन भी मिले ठीक है तो सारी चीज़े मेरे शरीर को सही त कम हो ठीक ना तो बहुत ज्यादा हो ना वह बहुत कम हो यहां से आमारे सामने क्या निंकल के आता है ऐसा भोजन अब देखो इससे पहले कि मैं आगे बताऊं एक और आपका संजीवनी बैच चल रहा है 70% डिसकाउंट पर साथ इसाथ जो यूपिटेट सूपर टेट वाले है वो सक्षम बैच पे भी जा सकते हैं एक्साम वो रैप्लिकेशन डाउनलोड करो वहां पर यूपिटेट और सूपर टेट वाले सक्षम बैच में भी देख सकते हैं ठीक है और जो केवेस वाले हो संजीवनी बैच में जा सकते हैं तो वो भी आप वहां पर देख सकते हो चल हो कि आपकी एक ठाली है आपके ठाली में सबजिया है ठीक है आपकी ठाली में क्या है आपकी ठाली में सबजिया मिल रही है रूट्स मिल रही है अनाज आ रहा है प्रोटीन आ रहा है तो क्या मिल रहा है शरीर की व्रद्धी करने वाला तत्व अनाज पल सब्जिया यह क्या कर रही है यह उर्जा देने वाले तत्व है यह बिमारियों से रक्षा करने वाले तत्व है तो यह सारे के सारी चीज़े क्या हो रही है यह चीज़े क्या है हमारी ठाली में होनी चाहिए जैसे इसने बोला कि लगबग 40% सब्जिया होनी चाहिए 10% फल होना चाहिए सब्जी और फल से हमें फाइबर मिलता है ठीक है रेशा युक्त खाना मिल जाता है, अनाज से हमें कार्भोहाइड उर्जा प्राप्त होती है, कुछ healthy oil भी लिखा हुआ है, तेल जैसे घी, मक्खन, ये healthy oil, ये भी हमें उर्जा देगा, साथे साथ प्रोटीन में, चाहे अंडा हो, दूध हो, पनीर हो, मचली हो, ये क्या है, प्रोट क्या खाने को क्या बोला, इसको बोला गया है, एक balance diet, संतुलित आहार, क्या बोला है इसको, balance diet, संतुलित आहार क्या होता है, एक ऐसा आहार, अब P.S. चौधरी जी, देखो, इस बारे मैं तुम्हें कुछ भी नहीं कहा पाऊंगा, ये management का फैसला होता है, अकसर की, किस किस तरीके से क्या होता है, और जब आप भी, उमीद करता हूं, जल्दी जॉब कर रहे होगे, या करोगे, तो आप भी जानोगे, किसी company में काम क management के कुछ फैसल होते हैं, जो हमारे हाथ में नहीं होते हैं, ठीक है, तो उस चीज के लिए अगर आपको किसी से पूछना है, जो बात करनी है, तो आपको help line number दिया रहता है न, उस number पर call करके, आप अपनी query बता सकते हो, कि देखो, ऐसा ऐसे चीजे है, ये क्यों नहीं है, जागो गिराहक, जागो हमेसा बोलता हो में, तो वहाँ से आपको बहतर समाधान और बहतर answer मिल पाएगा, ठीक है, ठीक चलो, अब आगे देखते हैं, तो संतुली ताहार पता चल गया, क्या हो गया, संतुली ताहार जिसमें protein भी है, vitamin भी है, minerals भी है, पानी भी है, फैट भी है, सब कुछ है, पूरे दिर बर में आप जो जो खा रहे हैं, अगर उसमें यह सभी चीजे बराबर-बराबर मात्रा में है, जितने आपके आपको शेयर को चाहिए, तो वह एक संतुली ताहर बैलेंस डाइट कहलाती है, अब आगे चलते हैं, अब क्या करते हैं, आगे चलते हैं, तो यह देखो, भोजन के कारिये, अभी तक तो हमने तीन इंप्रोटन तरीके से केटेगराइज कर दिया था, कि जो हम चीजे खाते हैं, वो तीन केटेगरी में होती है, और वो तीन केटेगरी उर्जा देने वाले, व्रध्धि करने वाले हैं, और रोगो को शक्ति प्रदान करता है भोजन शरीर का निर्माण और मरमत ब्रद्धी और विकास अगर कहीं चोट लग जाती है तो दिरे-दिरे ठीक हो जाती है अपने आप मरमत हुई ना मैं कहा रहा हूं मैं खासी हो रही है मुझे खासी होने को यह से गलाद छिल रहा है तो मेरी बॉ शरीर की व्रद्धी होई शरीर का विकास आप जिंदगी बड़ व्रद्धी विकास तो आपको CTP में बहतर पता है कि हमारा विकास डेवलप्मेंट तो होता रहता है लेकिन व्रद्धी जो होती है वो एक एस तक होगी ऐसा नहीं कि आप मेरी हाइटा भी सारे पांच संधीय जाद हो आप्सगी लेना है तो फैर में और यह फुद्धे शाथ उन नौर्पर आरा कि करना है और सारी व्रद्धेKI बैच कैसे लेना है, सब जान सकते हो, ठीक, तो दिखो कुछ भी टेंशन की जरुवत नहीं है, बोलो, बोलने से सब होता है, हाँ कुल्दी देखो एगर फरवरी में नॉटिफिकेशन आता है ना तो फरवरी के नोटिफिकेशन को आद के बाद क्या हुआ अप्रेल और मई में जा करके पूरी संभावनाएं की पेपर हुगा ठीक है तब तक इनका पीज़ीडी चीडीगी वाला भी निप्टा दिंगे ठीक है कुल्दी कि सारी वीडियो फ्री है क्या कौन से वीडियो सरोज यूट्यूब पर तो सब कुछ फ्री है चलो आगे देखते हैं अगला भोजन क्या करता है भोजन रोगों से स्वरक्षा करता है और भोजन जब हम खाते हैं न तब हमारे शरीर में एंजाइम और हार्मोंस बनते हैं जो शरीर के लिए लाबकारी होते हैं आगी पास समझ में अभी तक एंजाइम वाला पॉर्शन नहीं आया था ठीक है यहां पर देखो खाना खाते हो खाना चबाते हो जैसी सबसे पहले तो आपके सामने ठाली आई बड़ी आसी जिसमें क्या है मस्त से क्या हो गया है मतलब जो भी आपको पसंदो मतर पनील छोले बड़ो रहे यह जो कुछ भी डाल चावार रोटी सब्जी वह आपके सामने थाली आई तो मूह में क्या हूआ पानी आया मूह में पानी आने का मतलब क्या आपको भूग लग रही है और आपने जैसी निवाल आउन करा फिल छोटे आपके एंजाइम है वहां पर उनने उसको एब्सॉर्ब करा तो डाय जैसी सिस्टम जब आप पूरा देखोगे आगे तब आपको सारी चीज़े मिलेंगी फिला यहां पर देखो कि खाने से हमारे शेर में एंजाइम और हमारे शेर में हार्मोन भी सह ही तरीके से काम करते हैं बात समझ में आगे सबको तुम मुझे एक बार यसर कहके और थमसाप करके बता दो भई ठीक है सेशन को लाइक भी कर दो आगे बात समझ में सबको चलो बहुत बढ़िया अच्छा समझ आये तो बात चलते हैं अब बार बार बात हो रही है खाना खाना है खाने से यह होता है लेकिन एक इंपोर्टेंट चीज होती हैना साथ सफाई एक थेले वाला गोल कपे बेच रहा था ठीक है अब गोल कपे लो जी खाओ गोलगप्पे, खाना पसंद करोगे, हैं, खाना पसंद करोगे, अच्छी, सारा हाथ में, और ले टिक्की बना दी, पसंद करोगे खाना, ले करोगे न, ठीक, अब ऐसे गोलगप्पे कौन खाना, अक्सर आप वीडियो देखते भी रहते होगे, टिक टॉक, फे सबसे मेहनन पता ही जो खाओ आप वो साफ हो, हाईजेन हो, वो कैसा हो, हाईजेन हो, तो फूड हाईजेन मतलब अपनी सफाई तो करनी है, यह खाने से पहले हाथ दोलो, हाथ नहीं तो سैनेटाइज कर लो, ठीक है, जीतो तू सारा करना ही है, लेकिन साती साथ, जूखा र करने हैं तो इसलिए फूड हाईजिन भी जरूड है अपनी सफाई तो करनी ही है ठीक है साथ इसलिए भोजन हमेशा ढक कर रखना चाहिए खोले रखने से धूल मक्कियां गंदा करती है तो जब भी ठेले वेले पर खाओ तो ध्यान रखो ढका हुआ भोजन हो ठीक है दूसरा फलो और सब्चियों पर धूल जमा हो जाती है छोटे-छोटे कीडे भी उन पर आ जाते है इसलिए ने खाने से पहले साफ पानी से ढोना चाहिए आजकल तो ऐसा भी है ना कि जो सेव आप लेते उस तो पर चमकीली सी परत आ जाती है और मैंने देखा था मतलब मैंने वैसे तो परसनली नहीं देखा लेकिन वीडियो में देखा है वह ऐसे चाकू से खुरसता है तो वैक्स की लेयर लगी रहती है ताकि वह जल्दी खराब ना हो ठीक है तो इसलिए क्या है इसलिए यह चीज में ध्यान लखो सामको गोल गप्ते खाने से पहले देख ली ना वहिया क्या-क्या हरकत वह कर रहा है पहले चुप-चाफ साइड में खड़े हो के देख ली ना उसकी हरकत है फिर खाने का सोच ना तो फूड हाईजीन मतलब आप तो बहुत हाईजीन हो ठीक है दोने में खा रही हो वह बाजार में खुली हुई चीज़े कटे हुए फल नहीं खास चाहिए ठीक है अंब यह हमसे क्याह रहा है सब्सक्राइज कद्व काुका काट हों नहीं घड़ोगो कद्व Excels$ सीटाफल, सीटाफल हमाई तरफ में कद्दो बोल देते हैं उसको, पम्पकिन, तो उसे काद लेते हैं, तो अब वो रखा हुआ है, अब ठीक है, तोल के लेकर क्याओ, लेकिन खाने से पहले उसको सही से धोलो, ठीक है, तो एचे द्यान रख लो, अगला आप जो खाते हो ना चबा चबा कर खाओ आपने बड़ी बूचरग को यह कहावज सुनी होगी यह खाने को 32 बार चबाना चाहिए तो यह 32 बार चबाना चाहिए क्या होता है यही हमें मिल रहा है ठीक है यही आपे मिल रहा है कि खाने को अच्छे से चबाओ क्यों इससे जो आप जैसे आप जल्दी अल्दी खाते हैं इसा फास फूड होता है चौमीन होती है पीजा बर्गर चौमीन लपेटी करते हैं सिते गले के नीचे अब वो सॉलिड एक तो मैदा उपर से वो साबूत के जल्दी हमारा पेट हमारा जो स्टमक है उसको ब्रेकडाउन नहीं कर पाता और इसकी वज़े से बहुत सारी परिशानिया होती है जब आप उसको चबाओ अच्छे से तो खाना ब्रेकडाउन हो जाएगा खाना टूटेगा ठीक है छोटे चोटे पार्टिकल्स में टूट जाएगा फिर जब आप उसको निगलोगे तो तब नीचे जो एसील मिलता है पेट में हमारे वह एसील उसको अच्छे से तोड़ेगा अगर उसमें कोई बैक्टिरिया है तो उसको माल डालेगा इसलिए बोला जाता है कि खाना अथी से चबा के खाना चीमत 32 वार नहीं तो यार अब बड़े बड़े हैं बहुत लंबे समय से खा रहे हैं ऐसे तो आदत है लेकिन आपकी भी यही आदत अगर है तो बदल लो भाईया ठीक है छोटे-छोटे टुकडों में दांतों से चबाई नहीं कि छोटे-छोटे टुक्ले करें गटकते चलेगा है ठीक बोजन क जबिनमें बैटकर खाते थे आचकल तो क्या हो रहा है काड़े चम्मस्य खाना हाथ कौन धो रहा है होटल में जाए बहुत अब बहुत बड़े कुल्दी 30-40 मिट खाने में लगात हूँ यह अच्छी बात है यह भी एक पॉर्शन में मिलता है तो फोन नमबर नीचे टिकर लाइन पर चल रहा होगा उस फोन नमबर में आप कॉल करके के बैच के संजीवनी बैच के बारे में और यू पी टी इटी का जो बैच है या फिर सुपर टैट का जो बैच है उसके सक्षम बैच के बारे में पूरी जानकाली ले सेक्टें कितने का है क्या है क्या नहीं सारी चीजा में मिल जाती है ठीक है चलो, अब आगे देखते हैं, अब आगे देखते हैं, अब हमने सब कुछ खाया, अच्छे से खाया, लेकिन अगर नहीं खाओगे, तो क्या हो जाएगा, नहीं खाओगे तो हो जाएगा, कुपोर्शन, मालनुट्रेशन्स, ठीक है, क्या हो जाएगा, कुपोर्शन हो मलन्यूट्रेशन हो जाएगा शरीर में आवशक पोषक तत्वों की कमी या अधिकता को पोशन है मतलब एक व्यक्ति जिसको विटामीन चाहिए था वो प्रोटीन खा रहा है विटामीन छोड़ दिया यह वो उसने प्रोटीन छोड़ दिया विटामीन विटामीन मिल रहा है क्या हो जाता है को पोशित हो जाता है विकति अधिकता हो जैसे हमारे अट्मोस्फेर में होता है ना जईन्री कारबन डाइकशाइड हो टिन सब का है उपर से मिट्टी डाल दी ठीक है सारी चीज़े गड़ बढ़ा दी तो वह होता है वैसी यहां पर सब कुछ बैलेंस हो तो बढ़िया पोशन लेकिन अगर आपको खाने पीने में किसी चीज़ की कमी हो गई है किसी चीज़ के अगला मल्नटीशन के प्रहुक कारण क्या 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 मिलते है प्रोटीन की कमी से क्हुँआस्य और मरास्मस नाम की बिमारे होती है यह पूछा जाता है प्रोटीन की कमी से क्वासी और गर या मरास्मस नाम की बिमारी हमें मिल जाती है यह पॉइंट ध्यान रखना यह अग्जाम में पूछ लेता है आप से ठीक है शरीरती व्रद्धी रुक जाती है मांसपेश्या कमजोर हो जाती है चैरा लटक जाएगा इस तरीके से ठीक मरास्मस बिमारी में पेट क्या होता है ऐसे छोटे बच्चों का पेट फूल सा जाता है ठीक है तो यह आप यहाँ पर देख लेते है चलो अगला कार्बो हाइडरेट की कमी हो जाती है ठीक है मांसपेश्या शरीर कमजोर हो जाएगा उर्जा नहीं मिलेगे ना अब ठकान ठकान महसूस करोगे क अगर फैट की कमी होगी तो मांसपेश्या कमजोर और तवचा रूखी जैसे आजकल सर्दियों में गाल कैसे रूखे रूखे हो जाते हैं होटनी रूखे होते हैं फिर आप वैस्टलेंड ढूनते हो फिर मूँपे लगाते रहते हो इससे अच्छा क्या कर लो बढ़िया त सर्दियों में तो हम पानी पीना छोड़ देते हैं ठीक है उट बन जाते हैं चलो अगला विटामिन की कमी तो बही विटामिन की कमी से तो बहुत सारी बिमारिया हैं वह आगे लिख पाऊंगा आपको पूरे की पूरी लिस्ट बताऊंगा यूगि वहां से तो कुशन बनत ही बनता है ठीक है चले आगे कि और अब कि क्या मुलें दही के साथ खाओ तो लेकर आओ मतलब मैं लेकर आओं कि खालो है यह यह बोलो कि खाओ तो लेकर आओं अच्छा चलो विटामिन के बारे में देखते हैं इसका विश्काल डॉक्टर फंक ने किया था ठीक है डॉक्टर फंक ने इसका अविश्कार किया था विटामिन में कार्बन होता है मतलब कैमिकल फॉर्मरा देखोगे तो कार्बन हो जाता है और इसलिए इनको कार्बनिक भी कहा जाता है और विटामिन मुख्य रोप से विटामिन 6 प्रकार के होते हैं लेकिन टोटल 13 के विटामिन की खोज की लेए च्छाह प्रकार कौन सा विटामिन A, B, C, D, E और K च्छाह प्रकार होगे तेरा प्रकार कौन कौन से तो विटामिन A विटामिन A फिर आता है विटामिन B1, विटामिन B2, विटामिन B3, विटामिन B5, विटामिन B6, ठीक है, विटामिन B7, विटामिन B9, विटामिन B12 और आगे क्या है या C D E के कितने होगे एक दो तीन चार पांच है साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेड़ा ठीक है इसमें कोई एक विटामिन कुछ कम जाता तो नहीं हुगा तो यह टोटल 13 प्रकार के विटामिन हमें मिल जाते हैं अब विटामिन को हम दो तरीके से पानी में खुलने वाला विटामिन कौन सा है डब्लीवी सी कि नहीं होता तो मैं वह ही क्या हो कुछ गरबर कर दिया मैं जल्दी-जल्दी लिखने में विटामिन B1, विटामिन B3, B4 आगे मिल जाएगा कौन सा होता नहीं होता चलो आगे देख लेंगे हम तो पानी में और वसा में घुलने वाले विटतामिन जो इनके अलावा बाके बज गये A बज गया B.C यहां आगे D.E.Kork ytो AD एक फै rats में घुलने वाले विटामिन मिलते हैं और W.B.C water-soluble vitamina में मिल जाते है ठीक है यहां तक क्लियर Wb.C water soluble vitamina में मिल जाते है हाँ कुल्दीब ये पहली ही क्लास है भाईया अगला अगला आपको फिर से बैच मिल रहा है ले लो अब देखो यहाँ पर विटामिन B1 विटामिन B2 कौन के रहा विटामिन B2 नहीं होता कौन के रहा विटामिन B2 नहीं होता जरा बता ना विटामिन B1 को रैटिनोल कहा जात है इसकी कमें से रतौंधी होती है नाइट ब्लाइडनेस होती है ठीक है नाइट ब्लाइडनेस का मतलब क्या होता है ओहो इसमें गाजर मतरा आलू थे वो गाए भी हो गई नाइट ब्लाइडनेस का मतलब क्या होता है अच्छा नाइट ब्लाइडनेस का मतलब होता है कि सूरज ढलने के बाद ना दिखाई देना कम हो जाता है ठीक है अच्छा हां पहली क्लास है ये नाइट ब्लाइडनेस का मतलब होता है कि सूरज की रोश्णी में कमी होते ही दिख ना बंद हो जाता है व्यक्ति को नाइट ब्लाइडनेस विटामिन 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 को थाइमिन कहते हैं और बैरी बैरी रोग नॉर्मली विटामिन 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 की कमी से पेपर में आता है अगर विटामिन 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 विटाम अगला विटामिन B5 निकोटोमाइसिंग या नियासिंग इसको कहा जाता है इसकी कमी से पैलेग्रा होता है दिमाग से संबनित कुछ बिमारी होती है पैलेग्रा इसके कमी से होता है विटामिन B6 पैरीडॉक्सिन होता है इसकी कमी से एनीमिया होता है इसकी कमी से एनीमिया हमें मिल जाता है विटामिन 7 को विटामिन H भी कहा जाता है बायोटिन बालों से संबनित बिमारी और तुचा से संबनित इसलिए पहले एक शैंपू आया करता था चिक शैंपू और व विटामिन H मतलब विटामिन B7 की बात चल रही है, अब इसको विटामिन B7 कहा जाता है, H ना कहके, ठीक है, और वालों से संबंदित समस्या इसकी कमी से मिल जाती है, हाँ, अगला, विटामिन B9, पॉलिक एसिड या पॉलिक एसिड कहा जाता है, गरवस्ता के समय, जन्मदोश की बात मिल रही है, मतलब जब गरवती होती है, उस समय पर अगली विटामिन ना पहुचे तो, बूर्ण में क्या हो सकती है, समस्या उत्पन हो सकती है, अगला, विटामिन B12, सायनो कोबालमिन ह होता है, इसकी कमी से भी एनिमी है, यानि अरक्तता की कमी मिलती है, ठीक है, एक्जाम में नॉर्मली जो मैंने आपको सर्कल किया है, वो पूछ लेता है, और ये कैमिकल ने पूछ लेगा, A, B, C, D, E, K, ये कम से कम छैतों आपको याद रखने ही, रखने पड़ेंगे, वि विटामिन D, कैल्सिफ फैरोल होता है, इसकी कमी से रिकेट होता है, मतलब मांस पेश्या क्या होती है, टेड़ी हो जाती है, पाउं टेड़े से हो जाते है, विटामिन E, टोकु फैरोल कहा जाता है, इसकी कमी से जनन शक्ति पुरुशों में, जनन शक्ति की समझतिया, महि अलग लग प्रकार की समस्याइं दिखती है और विटामिन के फ्रक्विनोन कहा जाता है इसकी कमी से लक्त का थक्का नहीं जमता तो यह विटामिन से संबंदित बिमारिया हमें मिल रही थी ठीक है आज हैं你就 के तो इसके हो ने पाई यह करके तो मैं आया था आप लोगों के लिए कुछ करवा देता हूँ विटामिन की खोज किसने की थी थि ठीक है विटामिन की खोज किसने की थी यह आपका ह одна यह आपका होंवर्क है नहीं आउंगा मैं इसका अंसर आपको अगला जल में घुलंची विटामिन कौन से है ये भी आपका होमवर्क है ये भी आपका होमवर्क है अगला शनशाइन विटामिन किसे कहते हैं शनशाइन विटामिन ये भी आपका होमवर्क है तो ये तीन कोशिन आपको कहां मिलते हैं होमव लोक्त में मिल जाते हैं ठीक बागी क्या करेंगे बागी करेंगे अगली क्लास में आप लोगों के साथ और और क्या हो रहा है और वाई संजीवने और सक्षम बैच है उनको देख लो क्लास अच्छी लगी तो क्लास को फटा-फट से लाइक कर दें जिन्हों नहीं करा और लोगों को बता रहा हूं बागी एक होंगा अपना त्यान रगों स्मस्त्रों सुरक्षित रहों टेक क्यार एंड बाई बाई झाल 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 झाल